नमस्कार साथियों, CBVikal iTi गुरु में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है कि फर्स्ट जो लिस्ट आती है, इस first लिस्ट में नाम सबसे पहले किसका आता है। बहुत सारे लोगों के मन में डाउट है, तो आज का ये डाउट आपका क्लियर होने वाला है। सबसे पहले दोस्तों अगर बता दें आपको कि first लिस्ट में किसका नाम आता है, तो देखिए जिसका जो है परसेंट जो होता है वो अच्छा होता है। अब सवाल यह कि अच्छा परसेंट का मतलब क्या? देखिए सवाल ये नहीं है कि आपका 90 परसेंट है तो आपका पहले लिस्ट में नाम आ ही जाएगा, ये पूरी तरह से फिक्स नहीं है। मैं बार-बार कहता हूं दोस्तों कि आपको कोई बता नहीं सकता है कि इतने merit list पे आपका नाम आ जाएगा। स्वयं जो खुद का गवर्नमेंट में टीचर है वो भी बता नहीं सकते हैं कि आपका इतने परसेंट, परसेंट पे ये कॉलेज मिल जाएगा या फिर ये ट्रेड मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि फिक्स नहीं होता है, हर साल अलग-अलग मेरिट बनती है। मतलब कभी जो है 95 चला जाता है, कभी 99 भी चला जाता है, कभी 80 पे भी किसी को अच्छा ट्रेड मिल जाता है, कभी किसी को 75 पे भी अच्छा ट्रेड मिल जाता है। तो सवाल दोस्तों ये नहीं है कि कितना परसेंट है आपको कॉलेज और ट्रेड मिल जाएगा, बशर्ते अंतर इतना होता है अगर आपका परसेंटेज अच्छा है तो आपको अच्छा कॉलेज और अच्छा ट्रेड मिल जाएगा। अब सवाल आपके मन में यही होगा कि अच्छा का मतलब क्या, कितना अच्छा होना चाहिए। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि इसमें जैसे कुछ आरक्षण आपको मिलते हैं, आरक्षण जो मिलते हैं, ठीक है, जैसे मान लो किसी का जो है जनरल कैटेगरी में है और ई डब्ल्यू एस लगाया है उन्होंने, तो इनको जो है बेनिफिट मिलता है, इनका नाम पहले लिस्ट में आने की संभावना ज़्यादा होती है। ठीक है, अगर मान लो कोई स्पेशल कोटा वगैरह कोई लगाया है, जैसे मान लो कोई भी कोटा जिनके पास है, ठीक है, कोई स्वतंत्रता सेनानी के है या फिर कोई जो है किसी कोई जॉब में है गवर्नमेंट में, ITI वगैरह में, तो इनको आरक्षण मिलता है, तो इनका नाम पहले लिस्ट में आता है। ठीक है, और जिनका परसेंटेज अच्छा होता है, अच्छा का मतलब मैं कहूँ आपको कि जैसे मान लें किसी का जो है 80 प्लस है तो इनका नाम जो है पहले आने का चांस होता है। 80 प्लस का मतलब कि ये 80 तक पूरा 99 तक जाएगा, जिनका अच्छा होगा उनका आएगा। ठीक है, अब यहाँ पे सवाल ये होता है कि कैटेगरी वाइज भी और जो है ट्रेड वाइज भी और कॉलेज वाइज भी जो है परसेंटेज डिवाइड होते हैं, तो आपके परसेंटेज अलग अलग बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि जैसे आपने फॉर्म भरा होगा, इस फॉर्म पे भी डिपेंड करता है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अच्छा ट्रेड या फिर अच्छा कॉलेज या फिर अच्छा परसेंटेज। तो आपने जैसे फॉर्म भरा होगा, जो भी आपका परसेंट होगा और जैसे आपने फॉर्म भरा होगा उसी के आधार पे आपको मिलने वाला है। सारा खेल भाई फॉर्म का है। तो मैंने आपको बताया था कि फॉर्म सही तरीके से कैसे भरते हैं। तो अगर आपने सही तरीके से भरा होगा तो आपको पहले लिस्ट में नाम आ जाएगा, सही तरीके से नहीं भरा होगा तो आपका सेकेंड लिस्ट में नाम आएगा या तो थर्ड लिस्ट में नाम आएगा, जैसे आपने जैसा अपना प्रदर्शन किया होगा। अब यहाँ पे दोस्तों एक बात और इंपॉर्टेंट जानकारी आपको दे दें अगर आपका पहले लिस्ट में नाम नहीं आता है तो आप बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, घबराना बिल्कुल नहीं भाई। मैं बार बार कह रहा हूँ कि आगे भी merit list आती है और मैं बता चुका हूँ कई बार कि चार लगभग merit list आती ही आती है, पांचवा भी आता है जब सीटें बच जाती हैं, नहीं तो चार तो आती ही आती हैं। तो आपको इतना ध्यान में रखना है कि अगर first लिस्ट में नाम नहीं आता तो आपको निराश नहीं होना है, आगे कुछ करना नहीं होगा, ना ही कोई अलग से फॉर्म भरना पड़ेगा, ना ही कुछ अलग से कुछ करना पड़ेगा। आपको बस दूसरे merit list के थोड़ा सा वेट करना होगा। जैसे first लिस्ट आती है आपको तुरंत सूचित करेंगे, जिनका नाम आया रहेगा वो चेक करेंगे और फिर डॉक्यूमेंट्स ले जाकर, फीस ले जाकर अपने कॉलेज में एडमिशन करा लेंगे। अगर उनको मनपसंद कॉलेज ट्रेन नहीं मिला है तो वो चेंज भी कर सकते हैं। चेंज के बारे में मैंने बता चुका हूं कैसे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दूसरे में दूसरे merit list जारी होगी, जैसे दूसरी आएगी आपको सूचित कर देंगे। पहली लिस्ट आने के बाद जो है जो दूसरी लिस्ट आती है, मान के चलिए कि कम से कम दस से पंद्रह दिन लग जाते हैं दूसरी लिस्ट में आने में। तो जैसे आएगा आपको सूचित किया जाएगा। बाकी जो है आप अपनी तैयारी बना बनाए रखिए, डॉक्यूमेंट तैयार रखिए, जैसे अपडेट आएगा आपको सूचित कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.